नमस्कार दोस्तों, हेल्प वीडियो hindi में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि सीएससी के ज़रिए आप pm kisan samman nidhi योजना की ई kyc किस प्रकार सक्सेसफुल कर सकते हैं। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहें जिससे आपको पूरी जानकारी समझ में आ सके। सबसे पहले आपको pm kisan की वेबसाइट पे आ जाना है और यहाँ पर ऊपर आपको सीएससी लॉगिन का ऑप्शन दिखाई देगा, तो यहाँ से आपको लॉगिन होना है। लॉगिन होने के बाद में कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको सामने दिखाई देगा। तो यहाँ पर आपको बायोमेट्रिक आधार ऑथेंटिकेशन को सेलेक्ट कर देना है और यहाँ पर आपको कस्टमर का आधार नंबर लगाना है। दोस्तों केवाईसी करना अनिवार्य है, वरना आपके दो हज़ार रुपये रुक जाएंगे। यहाँ पर आपको मैं कैप्चा कोड यहाँ पे टाइप करना है, जैसा सामने लिखा हुआ है वैसा का वैसा यहाँ पे आपको टाइप कर देना है और सर्च पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको जो आपने रजिस्ट्रेशन के समय आपने मोबाइल नंबर दिया था वो मोबाइल नंबर लिख सकते हैं, वरना यदि आपके पास और भी कोई मोबाइल नंबर है वो भी लिखकर ग्रेट मोबाइल ओटीपी पे क्लिक कर देना है। अब एक आपके मोबाइल पर ओटीपी आएगा चार अंकों का, वो ओटीपी यहाँ पे आपको डालना है, सबमिट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको सामने दिखाई दे रहा है e K Y C Morpho device, e K Y C एटेक device, e K Y C Mantra. जो आपके पास मशीन है उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो मेरे पास मंत्रा है, यहाँ पे मैंने क्लिक किया है और वहाँ से फिंगर ले लिया है, सक्सेस का मैसेज आ चुका है। ओके पे मैंने क्लिक किया, नीचे सबमिट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है आपको, सबमिट पे आपको क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद में आपका केवाईसी डन हो जाएगा। अब आपसे पेमेंट के लिए ये बोला जाएगा तो आपको ओके पे क्लिक कर देना है। डिजिटल सेवा का जो पासवर्ड है वो यहाँ पे डालना है आपको। तो यहाँ पर डिजिटल सेवा का हमने पासवर्ड डालकर वैलिडेट पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर वॉलेट का पासवर्ड मांगा जा रहा है, वो हमें लगाकर पे पर क्लिक कर देना है। पेमेंट सक्सेसफुल दिखाएगा और रसीद जनरेट होके आ जाएगी। इसी प्रकार आप अपनी केवाईसी pm kisan samman nidhi योजना की आराम से कर सकते हैं किसी भी सीएससी सेंटर पर जाकर।